चौथे चरण के चुनाव प्रचार खत्म हो चुके हैं और कल मतदान होना है। उससे पहले Sarojini Nagar seat से BJP के प्रत्याशी rajeshwar singh हमारे साथ मौजूद हैं। सर, प्रचार तो खत्म हो गया है, ताकत आप लोगों ने पूरी लगा ली, क्या उम्मीद लग रही, क्या फीडबैक मिला आपको अभी तक?
नमस्कार। भारतीय जनता पार्टी प्रचंड बहुमत से चुनाव जीत रही है और सरकार बनाने जा रही है। जनता को योगी आदित्यनाथ जी पे, यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पे अपार विश्वास है।
अपनी सीट को लेकर और पूरे प्रदेश में जो आप लोग दावा कर रहे हैं उसको लेकर कितना कॉन्फिडेंट हैं?
नहीं, यहाँ तो हर कार्यकर्ता, यहाँ तो मैं इतना मिला हूँ, इतना उत्साह है, पार्टी का संगठन इतना मजबूत है, हर कार्यकर्ता rajeshwar singh बन के चुनाव लड़ रहा है। यहाँ की जनता rajeshwar singh बन के चुनाव खुद लड़ रही है। यहाँ तो मुझे लगता है कि कम से कम एक लाख वोटों से भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतेगी, rajeshwar singh नहीं, भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। और जो ये विचारधारा मैंने आपको बताई, ये विचारधारा को जनता पहले भी नकार चुकी है, फिर अखिलेश यादव जी ने फिर वही किया समाजवादी पार्टी ने कि अपराधियों को, माफियाओं को, भ्रष्टाचारियों को टिकट दे के राजनीति में और आगे बढ़ाना चाह रहे हैं। जनता इन्हें पुनः नकार देगी। योगी आदित्यनाथ जी एक बहुत ही ईमानदार, स्वच्छ और बहुत ही प्रदेश के विकास करने वाले विकासशील पुरुष हैं। सब उनको वोट देने जा रहे हैं और इनकी भारतीय जनता पार्टी की पिछली बार से ज़्यादा सीटें पाके सरकार बनेगी।
चलिए, से पूछे भी गए होंगे, लेकिन मैं अगर अखिलेश यादव का नाम लूँ आपसे तो आपके मन में पहली इमेज क्या आती है या कोई प्रतिक्रिया आप देना चाहेंगे पिछले कुछ दिनों के बयानों पर?
नहीं, मुझे उनकी एक चीज़ नहीं अच्छी लगी कि वो अपराधियों को, माफियाओं को और सांप्रदायिक चीज़ों को क्यों राजनीति में लाते हैं। आप एक बहुत ही ऑस्ट्रेलिया से आप पढ़ के आए हैं, एक, एक उससे आप कोई मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद, आजम खान सरी के लोगों को, इनके परिवार को, जिस पे साठ मुकदमे, पचास मुकदमे, अस्सी मुकदमे राजनीति में नहीं लाना चाहिए। आप पार्टी प्रमुख हैं, आपको नहीं लाना चाहिए। ये युवाओं के लिए, देश के भविष्य के लिए, स्टेट के लिए अच्छा नहीं है। ये अपराधी माफिया जब राजनीति में रहते हैं और इनको सत्ता मिलती है तो इनसे क्या उम्मीद करेंगे आप? ये एक तो अपने मुकदमे ख़त्म कराने में रहेंगे, गवाहों पे दबाव बनाएंगे, कोर्ट कचहरी में इनका समय बीतेगा और बाकी टाइम भ्रष्टाचार में लिप्त रहेंगे। जो घोटाले किए हैं वही फिर से करेंगे। सत्ता इनको क्यों चाहिए? तो ये गलत है।
आपकी अगर हम बात करें तो आप एक अधिकारी रहे हैं और बहुत कम समय मिला है आपको प्रचार करने का। इस दौरान क्या फीडबैक मिला और क्या मुश्किलें हुई, क्योंकि एक अधिकारी और एक नेता बनने में निश्चित तौर पर बहुत फ़र्क होता है।
हाँ, नहीं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अधिकारी जो है, पहले मैं पुलिस में था तो पब्लिक इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा था, पुलिस का काम है पब्लिक के साथ दस वर्षों तक था। लेकिन एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट में इंटरेक्शन कम रहता है, हम बड़ा ही उसमें रहते हैं एक प्रोटेक्टेड से एनवायरनमेंट में। बट चूंकि पुलिस बैकग्राउंड था तो कोई दिक्कत नहीं आई मुझे। और सबके यहाँ गया मैं, गांव में गया, घरों में गया, रोड शोज़ किए, रैलीज करी, मीटिंग्स करी, बहुत अच्छा लगा, बहुत लोग मिले, बातें बताई, लोगों की बातें सुनी, लोगों से जो समस्याएं हैं वो सुनी, जो इश्यूज हैं वो बात हुई, बहुत अच्छा लगा।
सवाल है जो मेरे ख्याल से लगभग सभी इंटरव्यूज़ में आपसे पूछा गया होगा कि आप अधिकारी थे तो नेता बनने का मतलब ये प्रोसेस क्या रहा, क्योंकि आपके जैसे ही दूसरे भी अधिकारियों ने अपनी नौकरी छोड़कर BJP ज्वाइन की है, चुनाव लड़ रहे हैं इस बार, वो असीम अरुण जी भी हैं, कानपुर कमिश्नर रहे हैं, तो क्या ये प्रोसेस रहा, क्या मोटिवेशन रहा जिसके चलते आपने जॉब छोड़ी? ऑब्वियसली लग्जूरियस लाइफ थी और उसको छोड़ के आप पॉलिटिक्स में आए।
नहीं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। वहाँ एक बड़ी कंफर्टेबल लाइफ होती है गवर्नमेंट में, गाड़ी, रहना, घर, हर चीज़ है, बहुत कंफर्टेबल है। आप इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट वैसे भी बहुत ही हाई प्रोफाइल लोगों से डील करता है, आप हमेशा मेट्रो सिटीज़ में ही आपकी पोस्टिंग्स रहती हैं, उसको छोड़ना आसान निर्णय नहीं होता है। बट मेरा मन में था कि मेरा जो ये इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ का एक्सपीरियंस है, जो लॉ की पढ़ाई करी, जो इतना इन्फोर्समेंट लॉज मैंने पढ़े और लोगों को उसको इम्प्लीमेंट कराया, अब मुझे लॉ मेकिंग में, स्टेट है चाहे स्टेट लेजिस्लेचर है, लॉ मेकिंग में उसको इम्प्लीमेंट करना है, उसमें मदद करनी है मुझे सरकार की, ताकि ये जो माफिया, एक को आप बंद कीजिए दूसरा माफिया आ जाता है, एक क्रिमिनल को आप बंद कीजिए दूसरा क्रिमिनल आ जाता है, इनकाउंटर में कुछ मारे जाते हैं नए आ जाते हैं, तो हमको ऐसे लॉज की ज़रूरत है।